Hello everyone, welcome once again in my YouTube channel in AK Carrier Academy तो देखिए अभी हम लोग class 10th के physics को पढ़ रहे हैं जिसमें आपको पहला chapter पढ़ाया जा रहा है प्रकास का परावर्तन यानि reflection of light और इसमें पिछले वीडियो में हम आपको बताया थे और तल दरपण में यानि concave mirror में कैसे प्रतिबिम्ब कैसे image उसमें बनता है और उसके tricks भी बताया थे कि उसको कैसे हम याद रखेंगे और अगर आप पिछला videos नहीं देखें तो उसका link हम description में दे दे हैं वहाँ से आप देख सकते हैं आज के video में हम आपको बताने वाले हैं उतल दर्पण में प्रतिबिम किस प्रकार बनता है तो देखिए जब हम उतल दर्पण के बारे में समझाया थे तो वहाँ बताया थे कि उतल दर्पण में 6 condition था 6 स्थितिया थी जिसमें प्रतिबिम बन रहा था लेकिन उतल दर्पण में मात्र एक ही condition है मात्र एक ही स्थिति है सुनके तो बड़ा खुशी हुआ कि कमी पढ़ना पढ़ेगा इसमें देखे रियल में होता क्या है कि ये उतल दरपन कुछ इस प्रकार से होता है ऐसे होता है अंदर से रजुतित जब किया जाएगा अंदर से तब क्या बनेगा उतल दरपन ये हम आपको गोलिय दरपन जब पढ़ा रहे थे तो वहीं पर बताये थे इसके सता का जो मिडल पॉइंट है इसको धुरू काएंगे ये होगे आपका मुखे अक्ष और इसमें यहाँ पर होता है फोकस और यहाँ पर होता है वक्रता केंद्र विकाज खुछ से सूचिए अगर इसको आप राउंड ले जाएंगे गोल आगे की ओर ऐसे गोलिय दरपन जब इसको बनाएंगे तो सेंटर इधर ही न पढ़ेगा इधर तो सेंटर आएगा ने तो इसका केंद्र यह है यानि वक्रता केंद्र इसको हम बोलेंगे और वक्रता केंद्र जब इधर है तो फोकस भी इधर ही होगा लेकिन अब आपके मन में सबसे पहला सवाल यह उठ रहा होगा कि सर आप पहली चीज़ी यह बताए हमको कि आप जब और तल दरपन पढ़ाया थे तो वहाँ पे 6 स्थिती था यहाँ भी तो 6 स्थिती हो सकता है वस्तु को आप पहले यह दोनूं के बिच रखे इस पे रखे यहाँ रखे यहाँ रखे मतलब यहाँ भी ठीक वैसे हैं 6 स्थिती हो सकता है लेकिन हम करें नहीं एक ही इस्थिती होगा क्योंकि आप बताइए हम लोग जब सीसा में अपना चेहँरा देखते हैं तो सीसा को जिस सीसा में आप चेहँरा देखते हैं उसके पीछे पीछे वाला पार्ट से पेंट क्या हुआ रहता है तभी हमको आगे से दिख पाता है अगर वो paint नहीं क्या होगा तो दिखेगा नहीं लेकिन जिस तरफ paint किया है आप कभी सीशा को फोड़ दीजिए आप पीछो जिदर अगर महांगा सीशा होगा तो फोड़ने की जोरत नहीं है पीछे जिदर paint किया होगा उधर से आप देखेगा तो दिखेगा common sense की बात है नहीं दिखेगा तो जिदर paint किया गया है वस्तू को उधर थोड़ी रखेंगे भाई उस side paint किया गया है तो हम वस्तू को उस side तो रखेंगे नहीं इधर paint नहीं हुआ है इस side तो हम वस्तू को इसी side रखेंगे तो आप सुचिए वस्तू को हमें इस side रखना है इधर तो इधर focus वकरता के अंदर है क्या कुछ इधर तो कुछ नहीं है तो जब कुछ नहीं है तो मात्र कहीं भी आप वस्तू को रखो दुरू है और इसके बाद इधर कुछ है नहीं, फोकस वकरता के अंदर कुछ भी नहीं, तावस्तु को कहीं भी एक बार रखलो, तो इसलिए यहाँ पे मात्र एक ही स्थिती बनेगा, तो लीजे, यहाँ पे हम लिखते हैं, उत्तल दरपण में डारेक्ट हम प्रतिविम बना फोकस है उतना ही दुर पे क्या है, वकरता के अंदर भी आप बना लिजे, अब वस्तु को इस साइड आप जहां चाहिए वहां रख लिजे, ठीक है, अगर आपका मन का रहा है तो यहाँ दरपण का भी नाम लिख लिजे, दरपण का नाम छोड़ भी सकते हैं, आप और आप जाल लिजे अभी ही, कि चाहे दरपण हो, चाहे लेंस हो, वस्तु को हम हमेशा रिणात्मक दिशा क्यों रखते हैं, देकि जब आप ग्राफ का जब सॉलूसन देख रहे होंगे, तो आपको बताया क्या होगा, कि यह X एक्सिस होता है, और यह Y एक्सिस होता है, औ अब इसके बाद क्या होगा, मुख्यक्च के समानतर देखिए, जैसे हम और बताया थे ठीक हो यह हए ही यहा B بتा रहे हैं, मुख्यक्च के समानतर आपतित कीजिएगा, तो यह ऐसे reflect होता है, यह कुछ इस तरह से reflect होता है, ऐसे, उत्तल धरपण में reflection ऐसे होता है,kalम क्यक् परावर्तन के बाद ये focus से ही आ रहा है तो ये हो गया आपका पहला condition दूसरी चीज़ आप जब A से और C से दोनों से होके आप्तित कीजेगा तो देखें, मतलब आप यहां से C के दिशा में आप्तित कीजे तो यहां से पहले आप scale scale रख के उसके बाद बनाईएगा तो ही बनेगा, अगर आप ऐसे लहवाएगा तो line 10 मेरा हो जाएगा लिजी हम C के दिशा में आप्तित कर रहे है तो जब C के दिशा में आप्तित करेंगे तो पहले चीज़ सिखें यहां पे यहां दरपण में से यह प्रकास का किरन क्रोस नहीं करेगा बलकि यह देखिए कहां जा रहा है आप डॉड़ड़ चे बस देख लिजे कि कहां जा रहा है, कहां जा रहा है C की ओर जा रहा है और यह C के पास जब जा रहा है तो यहां से C के दिशा में जब आप्तित किया है तो यहां दर्पण पर टकरा के और उसी रास्ते पर क्या होगा यह उसी रास्ते पर वापस लोट जाएगा आप बताइए यह इधर कहीं मिलने वाला है नहीं क्योंकि इसके बीच का डिस्टेंस बढ़ते जा रहा है लेकिन इस साइड तो यहां पर मिल गया है तो यहां मिल गया तो यहीं पर लिख दिजिए A- और नीचे बढ़ा के क्या लिख दिजिएगा B- समझे अब देखिए हम लिख सकते हैं इस स्थिती में इस स्थिती क्या है इसमें तो एक ही स्थिती ही है तो आप डारेक्ट लिखिए उत्तल दर्पण में उत्तल दर्पण में प्रतिवींब कहां बना भाई तो हम लिख दिये उत्तल दर्पण में प्रतिवींब ये focus है ये धुरू है तो focus और धुरू के बीच में बना है उत्तल दरपण में प्रतिविम्ब focus और धुरू के बीच बनता है कभी भी आप वस्तू को चाहे इधर रखे प्रतिविम्ब दोनों के बीच में ही बनेगा और ऐसा क्यों होगा? क्योंकि एक किरन यहां से जाएगा यहीं से न जाएगा एक किरन आप यहां भी रखेगा तो मुख्यक्ष को समानतर लाएगा तो यहीं से होके जाएगा तो यहीं से जब होके जाएगा दूसरा आएगा तो इसी के बीच में कहीं मिलेगा यानि दोनों के बीच में ही प्रतिविम्ब बनेगा उतल दरपण में प्रतवीम फोकस और धुरू के बीच बनता है जो वास्तों में नहीं मिला है यहां पीछे इसको मिलाया गया है डॉडड़ से तो हम लिक दिये जो अभासी, सीधा और वस्तु इतना बड़ा है प्रतिवीम छोटा हो गया और वस्तु से छोटा होता है तो इसमें कोई दिकनत नहीं है तो आपसे पूछा जाए उतल दरपण में बने प्रतिवीम को स्वक्श किरन आरेक से दिखाएं तो आपको ऐसे दिखाना पड़ेगा और इस चीज़ को लिखना पड़ेगा आपको अब यह चीज हमेशा याद रखना है हम जब आपको सम्तल दर्पण के बारे में पढ़ाए थे तो वहाँ पे हम बताये थे कि सम्तल दर्पण में जो प्रतिबीम बनता है वो कैसा होता है? वो अभासी होता है, सीधा होता है और वस्तू के बराबर होता है प्रतिवीम सीधा होता है और प्रतिवीम वस्तु से छोटा होता है और जब ओतल दर्पन को बताये थे तो यह यहां बताये थे कि इसमें प्रतिवीम जो बनेगा यह अभासी भी हो बनेगा और वस्तुविक भी बनेगा ठीक है साथी साथ इसमें प्रतिवीम उल्टा भी बने और बराबर भी प्रतिवीम बनेगा तो यहां से तरहत तरहत के कुष्टन जो है क्रियेट होते हैं बहुत सारे अब्जेक्टिव कुष्टन जैसे माल लीजे कि अगर आपसे पुछा जाए निम्नलिखित में किस दर्पण में अभासी और सीधा प्रतिवीम बनता है तो उतल दर्पण किस दर्पण में अभासी और चोटा बनता है उतल दर्पण किस दर्पण में अभासी और बड़ा प्रतिवीम बनता है तब होगा आंसर उतल दर्पण किस दर्पण में अभासी और वास्तिविक दोनों प्रतिवीम बनता है उतल दर्पण वह कौन सा होगा तो उम्मिद करते हैं कि आपको आज का वीडियो भी समझ में आया होगा आज हम लोग इतना ही रहने देंगे और अगले वीडियो में हम आपको बताने इस दोनों के यूजज के बारे में इसके कौन कौन से उपियो गए इसका कहां कहां यूज किया जाता है